Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे Anupama style thepla quesadilla. अगर आपको ये मेरी recipe पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक बोल ले लिया है और उसमें एक कप गेहूं का आटा, जो रोटी बनाते हैं ना वही आटा मैंने लिया है, और वन फोर्थ कप बेसन। अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अनुसार, हल्दी थोड़ा सा उसमें कलर आने के लिए, और कसूरी मेथी थोड़ा सा डाल देंगे। और डाल देंगे red chilli powder one four teaspoon, coriander leaves, और इसमें डालेंगे दही थ्री स्पून यानी तीन चम्मच, और इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे तेल ताकि सॉफ्ट बने thepla, और इसको मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी दे करके इसको गूँथ लेंगे आटा को। तो ज़्यादा ढीला नहीं गूँथना है ना टाइट गूँथना है, जैसे रोटी और पराठा बनाते हैं ना उस टाइप का। तो देखिए मैंने गूँथ लिया है, बहुत ही अच्छा ये तैयार हुआ है। अब इसको रख देंगे। अब इसके ऊपर थो, थोड़ा सा तेल मैं लगा देती हूँ ताकि सॉफ्ट रहे आटा और जो thepla बने बहुत ही अच्छा बने, सॉफ्ट बने। तो इसको लगा दिया मैंने। अब इसको ढक करके दस मिनट के लिए मैं छोड़ देती हूँ ताकि आटा सेट हो जाए। अब इधर मैंने पैन रख दिया है फिलिंग बनाने के लिए, उसमें हाफ टी स्पून तेल डाल देंगे और इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून बटर। आप केवल बटर डाल के भी बना सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें डाल देंगे गार्लिक टू थ्री कट करके और एक ग्रीन चिल्ली और एक छोटा प्याज मैंने कट करके डाल दिया है। और इसको चला लेंगे यानी भून लेंगे, हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे फ्रेंड्स। अब इसमें डालेंगे कुछ सब्जी। मैंने कॉर्न ले लिया है, कैप, ये पत्ता गोभी यानी कैबेज, कैप्सिकम येलो और ग्रीन और पनीर और टमाटर है। अगर आपके पास कैप्सिकम ग्रीन केवल है तो ग्रीन लीजिए, नहीं तो दोनों तीनों तरीके का है। अगर रेड, येलो और ग्रीन है तो आप ले सकते हैं, यानी अगर आपके पास केवल ग्रीन है तो ग्रीन ही लीजिए। तो मैंने कैबेज को डाल दिया है और इसको हाई फ्लेम पे मैं भून रही हूँ फ्रेंड्स। अब इसमें डाल देंगे कैप्सिकम दोनों तरह का यानी दोनों कलर का। अब मैं कॉर्न भी डाल देती हूँ और उसके बाद इसको भूनेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। इसको लो फ्लेम पे नहीं भूनना है फ्रेंड्स, नहीं तो ये ना थोड़ा सा आ, मतलब क्रंची नहीं रहेगा। अब इसमें मैंने टमाटर भी डाल दिया है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो आपका जो सब्जी रहेगा वो क्रंची रहेगा, क्योंकि इसको गलाना नहीं है। तो मैंने भून लिया। अब इसमें डाल देंगे chilli flakes one four teaspoon आप अपने अनुसार डालिए जितना तीखा, अगर थोड़ा तीखा ज़्यादा खाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। ओरेगेनो मिक्स मैं डाल रही हूँ one four teaspoon, black pepper one eighth spoon. अब इसको भून लेंगे। बहुत ही अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब इसमें डाल देंगे नमक टेस्ट के अनुसार और इसको भून लेंगे, यानी मिक्स करके भून लेंगे। अब इसमें जो पनीर है ना उसको डाल देंगे, क्योंकि पहले से डालते ना तो पनीर हार्ड हो जाता, तो मैं सब सारे को भून करके इसमें पनीर डाल रही हूँ। अब इसमें डाल देंगे वेजिल सीजनिंग और इसको डाल करके मिक्स कर लेंगे और इसका गैस बंद कर देंगे, क्योंकि ये भून चुका है और इसको एक बॉल में निकाल देंगे। तो मैंने एक बोल में निकाल लिया है और मैं अब आटा देख लेती हूँ। तो दस मिनट हो चुका है, अब इसका ढक्कन हटा लेती हूँ। तो बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं कुछ सेकंड के लिए, ज़्यादा नहीं इसको मिक्स करना है, बस कुछ सेकंड के लिए इसको मिला लीजिए ताकि अच्छा आटा और गुथ जाए। अब इसका लोई कट कर लेंगे। तो मैं दो लोई कट करके इसका बना देती हूँ और बाकी बच्चे आटा बाद में बनाऊँगी, तो मैं दो का बना के दिखा देती हूँ। मैं लोई को मैं बेल रही हूँ तो इस तरह से पतला बिल्कुल बेलना है। अगर आटा आप सूखा लगाना चाहते हैं तो आटा भी लगा सकते हैं, लेकिन मेरा जो डो है बहुत ही परफेक्ट बना है, तो मैंने इसको बेल लिया है। अब मैंने गैस पर तवा पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था, तो उस पर thepla को रख देंगे और पकने देंगे। जब एक तरफ से हो जाए ना तो उसको पलट देंगे। तो एक तरफ से हो चुका है, उसको पलट देंगे और उस दूसरी तरफ भी पकने देंगे। अब इसको पलट देंगे और इसमें थोड़ा सा बटर या घी या आप तेल किसी चीज़ को डाल करके इसको सेक लीजिए। तो मैंने बटर डाला है और इसको सेक लेंगे दोनों तरफ से उलट पलट के। तो देखिए ये हो चुका है, अब इसको निकाल देंगे। तो मैं दूसरा रोटी भी डाल करके दिखा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, दोनों तरफ से पलट पलट के मैंने बना लिया है और उसको तेल से मैं सेक रही हूँ। तो मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है और उसके बाद उसको उलट पलट के इसको सेक लेंगे। अब ये भी हो चुका है, इसको निकाल लेंगे। अब मैं बताती हूँ कि अनुपमा स्टाइल में Thepla quesadilla बनाने के लिए, तो उसको मैं बता रही हूँ अनुपमा के स्टाइल में। तो इसको हाफ कर लेंगे और उसको कट कर लेंगे और कट करके इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड नहीं भी कर सकते, अब इससे क्या होगा आपको पता चल जाएगा कितना हाफ में डालना है। अब इसमें हाफ में डाल देंगे चीज़। तो मैंने मोजरेला चीज़ लिया है, आपके पास अगर प्रोसेस चीज़ है तो वो भी ले सकते हैं, जो चीज़ है वो ले सकते हैं।
अब दोनों में मैं हाफ हाफ डाल दे रही हूँ। आप फ्रेंड्स अगर उसको कट करके नहीं बनाना चाहते हैं तो राउंड रहने दीजिए, हाफ में डाल दीजिए चीज़ और उसके ऊपर फिर फिलिंग डाल देंगे और उसको फोल्ड कर लेंगे। तो मैंने उस पर डाल दिया है और उसके ऊपर जो फिलिंग बनाया है ना उसको डाल देंगे दोनों पे टू स्पून टू स्पून यानी दो दो चम्मच, और इसको फोल्ड कर लेंगे हाफ। दोनों को मैं फोल्ड कर लेती हूँ। और उधर मैंने तवा को गर्म करने के लिए पहले से रख दिया है और उसको इसको फोल्ड करके उसके ऊपर सेक लेंगे। आप ऐसे भी खा सकते हैं उसको, लेकिन थोड़ा सा सेक लेंगे ना तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। इसको मैंने फोल्ड कर दिया है। अब इसको तवे पर रख देती हूँ पकने के लिए, यानी थोड़ा सा मेल्ट होने के लिए। ये quesadilla यानी thepla quesadilla कैसा लगा फ्रेंड्स अनुपमा स्टाइल में, आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो मैंने दोनों तरफ से इसको सेक लिया है, अब इसको निकाल लेंगे। ये तैयार है, बिल्कुल प्लेट में निकाल लेते हैं और सेम तरीके से सारे मैंने बना लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने प्लेट में डेकोरेट कर लिया है बिल्कुल अनुपमा स्टाइल में। और thepla quesadilla कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ।